जय हिंद friends, welcome to puraacademy। puraacademy आपका बहुत बहुत स्वागत करता है। फ्रेंड्स, आपको बता दूं यहाँ पे मैं thehindu editorial analysis लेके आता हूँ जो आपके किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ही सटीक बैठता है। तो अगर आप कॉम्पिटिशन्स की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो ये वीडियोस आपके लिए है। और सबसे पहले ये भी चीज़ बता दूं कि यहाँ पे सारी चीज़ें आपको एक जगह कवर की जाती हैं, जैसे कि आपका डेली current affairs, पीआईबी का न्यूज़ और एडिटोरियल एनालिसिस, downtoearth के न्यूज़। तो ये सारी डिटेलिंग, फ्रंट लाइन का भी सारी डिटेलिंग आपको एक ही जगह पे प्राप्त हो जाती हैं। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो ये आपके लिए बेनिफिट कर सकता है। इसको लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलें। चलिए शुरू करते हैं आज का thehindu editorial analysis। उससे पहले मैं आपको बता दूं, हर बार की तरह यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस UPSC का शुरू करता हूं, उसके बाद सारी चीज़ें स्टार्ट होती हैं। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे UPSC का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो 2022 में पूछा गया है। तो क्या कह रहा है यहाँ पे, which of the following is are exclusive power of the, यहाँ पे जो कीवर्ड है एक्सक्लूसिव याद रखिएगा, exclusive power of the Lok Sabha बोला गया है। तो यहाँ पे बोला है रेटिफाई डिक्लेरेशन ऑफ इमरजेंसी, जो कि हो नहीं सकता। To pass a motion of no confidence against council of minister, तो बिल्कुल ये एक्सक्लूसिव पावर में ही आता है। नो कॉन्फिडेंस मोशन सरकार गिराने के चक्कर में कोई चीज़ें, तो ये कहीं ना कहीं एक्सक्लूसिव पावर के चक्कर में यहाँ पे आता है। दूसरी चीज़ें to impeach the president of India, तो ये चीज़ें बिल्कुल भी इसमें नहीं आती है। यहाँ पे आपका लोकसभा नहीं राज्यसभा के भी मेंबर यहाँ पे इंक्लूड हो जाते हैं। तो ये चीज़ें देखने योग्य हैं और इसका राइट आंसर मैंने यहाँ पे दिया हुआ है सेकेंड ओनली। तो यहाँ पे इसकी एक्सप्लेनेशन को देखेंगे हम। यहाँ पे पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, क्यों है वो देख लेते हैं। तो डिटेलिंग देखेंगे तो यहाँ पे प्रोक्लेमेशन ऑफ इमरजेंसी जो कि बोला गया है क्वेश्चन में देख सकते हैं यहाँ पे, ये must be approved by both the house. तो यहाँ पे दोनों हाउसेस के द्वारा कोई भी अगर इमरजेंसी डिक्लेयर करते हैं, दोनों हाउस के द्वारा यहाँ पे एक महीने के अंदर ये चीज़ें इशू हो जानी चाहिए और approved by the both house of parliament. दोनों पार्लियामेंट की हाउस, राज्यसभा लोकसभा, यहाँ पे इस पे अप्रूवल देती हुई नज़र आती हैं, तभी जाके ये चीज़ें चलती हैं, जो कि स्टेटमेंट आपका गलत दिया हुआ है। इमरजेंसी कंटिन्यू ये छः महीने के आसपास तक रहती है और इसके इसको एक्सटेंड किया जाता है क्या, इंडेफिनिट पीरियड तक। तो ध्यान रहे ये चीज़ें इंडेफिनिट पीरियड तक इसको एक्सटेंड किया जा सकता है with approval of parliament for every six month. तो एवरी सिक्स मंथ तक इसको एक्सटेंड किया जा सकता है और इंडेफिनिट पीरियड के लिए भी इसको किया जा सकता है। किसको, प्रोक्लेमेशन ऑफ इमरजेंसी। तो इमरजेंसी का बात अलग है और प्रेसिडेंट रूल का बात अलग है। यहाँ पे क्वेश्चंस आए, कंफ्यूज नहीं होना है। दूसरा स्टेटमेंट क्यों यहाँ पे सही हो गया, तो आर्टिकल 75 क्लॉज 3 प्रोवाइड करता है क्लियरली क्या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को कि ये कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होंगे। यहाँ से क्वेश्चंस कई बार दसों बार आ गए होंगे UPSC में, आपको बता दूं तो। और स्टेट pcs के तो फेवरेट टॉपिक है क्या, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, जो भी पार्लियामेंट्री अफेयर्स है ये बहुत फेवरेट टॉपिक होती है। तो council of minister shall be collectively responsible to the house of people, मतलब लोकसभा की बातें बोली जा रही हैं। तो यहाँ पे only Lok Sabha can pass no confidence motion, जो कि बहुत सही है, सीधा सीधा मेंशन है। अगर आप जाके पढ़ेंगे अपना पॉलिटी की बुक तो स्ट्रेटली यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। तीसरा स्टेटमेंट भी यहाँ पे इनकरेक्ट है। आर्टिकल 61 क्या कहता है, when a president is to be impeach, जब उनको हटाने की बातें बोली जाती हैं किस चीज़ में, तो वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन करेंगे तब ये चीज़ें चलेंगी। Charges can be initiated by either, किसी भी हाउस के द्वारा ये चार्ज लगाया जा सकता है और शुरू भी किया जा सकता है, ऐसा नहीं केवल लोकसभा के पास ऐसी पावर है। तो फिर डेमोक्रेसी रही कहाँ अगर राज्यसभा को यहाँ से हटा दिया जाता है। तो ये चीज़ है। तो इम्पीचमेंट है, resolutions need to be pass by majority of two third, two by third majority total membership in each house. तो ये चीज़ें आंकड़ा है, यहाँ से क्वेश्चंस बने हुए हैं, ये चीज़ें याद रखिएगा। और ये एक्सक्लूसिव पावर में बिल्कुल नहीं आता। कैसे एक्सक्लूसिव पावर में नहीं आता? क्योंकि राज्यसभा का भी रोल है इसमें, इसलिए नहीं आता। दूसरे क्वेश्चन को देखेंगे जो कि इंपॉर्टेंट है, उसको समझ लेते हैं। तो यहाँ पे पीक है, उसके माउंटेन को बताया गया है कि किस किस क्षेत्र में क्या चीज़ें हैं। तो नमचा बरवा को कह रहा है गढ़वाल रेंज में, ये चीज़ गलत बात है। ये नंदा देवी कह रहा है कुमायूं, ये एक स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। नोकरेक सिक्किम में बोल रहा है जो कि सिक्किम में है ही नहीं, तो ये भी गलत है स्टेटमेंट। यहाँ पे राइट स्टेटमेंट सेकेंड वाली, इसके एक्सप्लेनेशन को हम देखेंगे। पेयर वन इनकरेक्ट क्यों है वो हम देखेंगे। तो नमचा बरवा जो है एक माउंटेन पीक है, कहाँ पे, तिब्बत रीजन ऑफ पेमू की, तो आपका सटा हुआ रीजन है, उससे ये बाउंड्री टच करता है। तो eastern section of Himalaya in south eastern Tibet, ये तिब्बत वाले रीजन में नॉर्थ ईस्ट से जो सटा हुआ है वहाँ पे पड़ता है। तो Garhwal Himalaya mountain range located India, Indian state of Uttarakhand, सीधे सीधे यहीं से हम क्वेश्चन को काट सकते थे, स्टेटमेंट को काट, काट सकते थे। दूसरा पेयर क्यों सही है वो देख लेते हैं। तो Nanda Devi second highest mountain है जो कि सही स्टेटमेंट है कंचनजंगा के बाद देखा जाए तो। ये सिचुएटेड कहाँ है, चमोली डिस्ट्रिक्ट उत्तराखंड। यहाँ से क्वेश्चंस कई बार बना दिए गए हैं। Kumaon Himalaya west central section of Himalaya northern India में ये चीज़ें हैं। और एक्सटेंड करता है क्या, 320 किलोमीटर से लेके सतलज रिवर तक, काली रिवर तक ये चीज़ें बाउंड्री बनाती हुई निकलती हैं। ये राइजेज कहाँ तक है, इसकी हाइट की बात बोली है तो सेवन एट वन सेवन यहाँ पे मीटर तक जाती है और रेंज हाईएस्ट पीक के रूप में यहाँ पे सेवन सेवन फाइव सिक्स मीटर। आ, कामेत के पास, यहाँ पे कामेत भी एक माउंटेन की चोटी है, चाइना बॉर्डर को लगती है। तीसरा पेवर क्या इनकरेक्ट है, इसको भी हम देख लेंगे। नोकरेक पीक जिसकी बात बोली जा रही है नॉर्थ ईस्ट ऑफ इंडिया यहाँ पे तूरा रेंज में पड़ता है। तो जो कि आपकी कहाँ पे है, नौकरेक मेघालय में है। यहाँ से क्वेश्चंस कई बार पीसीएस वालों ने तो खूब ढेर सारे क्वेश्चंस बना दिए हैं, तो इसकी इंपॉर्टेंस को समझना है। नौकरेक पीक मेघालय प्लेट्यू के आसपास यहाँ पे पड़ती है। इंटायर एरिया माउंटेनियस है और Nokrek is the highest peak of Garo hill, Garo hill की है और 14-12 मीटर के आसपास यहाँ पे चीज़ें चलती हैं। ये थी दोनों की डिटेलिंग। आशा करते हैं चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होंगी। कोई भी डाउट होता है तो कमेंट सेक्शंस में इसको लिख दीजिए। पहले दिन मैं इसको क्वेश्चंस को डालता हूँ, दूसरे दिन आपका रिवीजन भी हो जाता है, एक्सप्लेनेशन भी हो जाता है और रिपीटेडली इसका रिवीजन अगर होता रहे तो और भी बेस्ट है। इसलिए अगर कोई भी एग्जामिनेशन की तैयारी करते हैं तो यहाँ पे रिवीजन को बेस बना के ही आगे बढ़ना है, तभी जाके चीज़ें क्रैक हो पाएंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं नेशनल पार्क की तरफ। तो हर बार की तरह एक नेशनल पार्क देता हूं, अगले बार इसकी डिटेलिंग को दे देता हूं। तो ब्लैक बक नेशनल पार्क ये वलवादोर में है, ये कहाँ पे है आपको बताना है। गिर नेशनल पार्क कहाँ पे है ये तो सभी लोग जानते हैं, फिर भी आप कमेंट सेक्शंस में इसको लिख सकते हैं। Marine national park gulf of Kutch ये कहाँ पे है, इसको भी सभी लोग जानते हैं, इसको भी आप लिख सकते हैं। वंसदा नेशनल पार्क ये कहाँ पे है, आप कमेंट सेक्शंस में ज़रूर लिखें, इसकी डिटेलिंग आपको कल दी जाएगी। पीआईबी न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट पीआईबी न्यूज़ है। तो भदेरवा जो है एक लेवेंडर कैपिटल के रूप में भारत का उभरता हुआ नजर आ रहा है। तो ये भदेरवा है कहाँ, उसको हम देखेंगे। तो agriculture स्टार्टअप डेस्टिनेशंस के तौर पे lavender capital of India Bhaderwah को बोल दिया गया। ये आपके जम्मू कश्मीर रीजन में है। तो जितेंद्र सिंह यहाँ पे यूनियन मिनिस्टर जो है इसको दो दिन के लिए लेवेंडर फेस्टिवल भदरवा में यहाँ पे इनोग्रेट करते हुए नज़र आ रहे हैं। तो C S, C S I R एक इंस्टीट्यूट है और Indian Institute of Integrative Medicine Jammu के साथ यहाँ पे मिलकर ऑर्गेनाइज किया गया है वन वीक का लैब कंपेन। तो ये चीज़ें चलेंगी ताकि लेवेंडर की खेती को यहाँ पे बढ़ावा दिया जा सके, जम्मू कश्मीर के लोगों के इनकम को बढ़ावा दिया जा सके। तो ये अच्छी बातें हैं फ्रेंड्स, इसलिए ये चीज़ें, अ, न्यूज़ में आई हैं। यूनियन मिनिस्टर यहाँ पे सर्बानंद सोनोवाल यहाँ पे क्या किए हैं, ग्रेटर कोऑपरेशन दिखाए हैं B B I N M को लेके। यहाँ पे मैक्सिमाइजिंग करेगी क्या, मैरीटाइम ट्रेड पोटेंशियल। तो B B I N M क्या है यहाँ पे, बांग्लादेश, भूटान, ये इंडिया, नेपाल, म्यांमार का ये पैक्ट है। ये चीज़ें याद रखिएगा। ये आगे बढ़ते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो पॉइजन पंजाब को ले, पंजाब को लेके क्या यहाँ पे चल रहा है, तो आप देख सकते हैं एक पंजाब में ऐसा जगह है जहाँ पर ये स्किन डिजीजेज लोगों को लगभग लगभग मास संख्या में लोगों को इम्पैक्ट करता हुआ नज़र आ रहा है, इन्फेक्ट करता हुआ नज़र आ रहा है। तो लोग इससे इन इम्पैक्टेड हैं, इन्फेक्टेड भी हैं और ये आम इशू हो गया है वहाँ पे कि ये चीज़ें होंगी। इसकी वजह से क्या निकल के आ रही है, इसकी वजह से आपको बता दें तो ये धरंगा वाला एक विलेज है फजिल्का डिस्ट्रिक्ट आपके पंजाब में, जो कि मिनी कैलिफोर्निया भी कभी कहा जाता था। किसके लिए? सिट्रस ऑर्किड के वजह से। लेकिन आज की स्थिति क्या है कि ये एक बर्डन डिजीज़ यहाँ पे बहुत तीव्र गति से बढ़ती हुई चली जा रही है। अब उसका कारण यहाँ पे क्यों है, क्या बताया जा रहा है, तो एक नाला है जो कि गौसपुर विलेज से निकल के आती है, बहुत सारी डेंटल इशू और मिस्टीरियस बीमारी भी यहाँ पे लेके आई है। ये बुर्ज मोहर विलेज को भी इम्पैक्ट करती हुई नजर आई है। तो फजिल्का में है, ये न्यूज़ में काफ़ी आ गई है, इसलिए मैंने इसको कवर कर दिया। तो धरंग वाला विलेज है कहाँ पे, फजिल्का में, और इससे लोगों को बहुत ही लंबे समय तक दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। पंद्रह सौ लोगों के आसपास यहाँ पे स्किन कंडीशन से हुई सीवियर स्किन कंडीशन से गुजरती हुई नज़र आई हैं। बहुत सारी फैमिली में लगभग सारे लोग बीमार पड़ते हुए नज़र आ रहे हैं। दूसरी तरफ बात करी जाए तो चौदह साल पंद्रह साल के बच्चों को भी यहाँ पे कैंसर होता हुआ नज़र आ रहा है। लगभग पंद्रह घर में से एक दो घर आराम से वहाँ पे कैंसर के पेशेंट मिलते हुए नज़र आएंगे। बहुत सारे लोगों की अभी रिसेंटली यहाँ पे डेथ होती हुई नज़र आ रही है। तो ये जो बुद्धा नाला है ये कहीं ना कहीं जोड़ता है लुधियाना सिटी को और यहाँ पे इस नदी से जाके उड़ेलता है। तो ये चीज़ें हैं कहीं ना कहीं इशू क्रिएट कर रही हैं, इसको ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, नाला को ट्रीट किया जाए और जो भी वहाँ पे पॉल्यूटेंट मटेरियल एफ्लुएंट नाला में जाते हैं उसको ट्रीट किया जाए, सही प्रकार से उसको मेंटेन किया जाए, तभी जाके वो चीज़ें चलेंगी। ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको हेल्थ गवर्नमेंट को, यहाँ पे कैबिनेट गवर्नमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट को, दोनों को एक साथ आने की ज़रूरत है, तभी जाकर ये कहीं ना कहीं जो बीमारी है लोगों को इन्फेक्ट कर रही हैं और सीवियर बीमारी से लोग चालीस साल, बीस साल, पचास साल की उम्र में ही कैंसर से लोग चल बस रहे हैं। इस विलेज की बहुत इम्पोर्टेंस हो गई है, बहुत हाईलाइटेड न्यूज़ में चल रहा है। तो ये चीज़ें हैं, आपको ये चीज़ें जाननी चाहिए, इसलिए इसके बारे में मैंने यहाँ पे बात बोल दी। चलिए आगे बढ़ते हैं नए न्यूज़ की तरफ। तो ये एक मेजर इन्वायरमेंटलिस्ट हैं और इनके बारे में आप सभी लोग सुने ही होंगे। इनका नाम मनोज मिश्रा है और ये यमुना जी अभियान को कन्वेन किए थे, तो जो कि लड़े थे बहुत लंबे समय तक कि प्रोटेक्ट किया जाए किसको, यमुना रिवर को और इसके फ्लड प्लेन एरिया को यहाँ पे प्रोटेक्ट किया जाए। अभी रिसेंटली कोविड नाइन्टीन के आ, इससे इन्फेक्ट होके इनका डेथ हो गया है, तो सत्तर साल की उम्र में चल बसे। और यहाँ पे एक और भी बात बोली जा रही है कि इनकी मृत्यु सेम डे पे हुई जब यमुना संसद, यमुना पार्लियामेंट कन्वेन किया गया था दिल्ली में। तो ये चीज़ें हैं, कहीं ना कहीं एक लोग मरे हैं तो अब नए लोग यहाँ पे आने की बातें बोली जा रही हैं। जब ये मरे उसी दिन ये चीज़ें अपनी शुरुआत किए थे। ये एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है।
दूसरी जो चीज़ें हैं क्रीपिंग चेंज किसके ऊपर यहाँ पे बताई जा रही हैं, तो आप देख सकते हैं क्या चेंजेज आने वाली है उसके ऊपर बातें बोली जा रही हैं। तो यहाँ पे सूट किया गया था, फाइल किया गया था क्या पांच वुमेन के द्वारा कि हमें हिंदू टेम्पल में ज्ञानवापी जो मॉस्क्यू है आपके वाराणसी में, इस मॉस्क्यू को आ, के अंदर हमें पूजा करने के लिए राइट्स दिया जाए, अलाउ किया जाए। तो ऐसी चीज़ें यहाँ पे सूट किया गया था। इलाहाबाद कोर्ट यहाँ पे लेजिटिमेटली क्लीवर अटेम्प्ट किया और इसको स्टेटस के रूप में यहाँ पे लाकर रखा कि ठीक है, इसके ऊपर विचार विमर्श किया जाएगा। ऑर्डर जब अपहेल्ड हुआ यहाँ पे कि आ, आपके जे जे मुनीर यहाँ पे जो वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट जज थे, जो वर्डिक्ट सुनाए कि ठीक है इस पे विचार किया जाएगा, आप लोग ऑफर करिए। और तो यहाँ पे रूलिंग क्या निकल के आई कि limited scope to enforcing plaintiff rights to worship Hindu deity. तो यहाँ पे हिंदू डीटी को कहीं ना कहीं पूजा करने के लिए आज्ञा दे दी गई। तो it is not an attempt to convert mosque into temple, ये भी आते बोली गई, ऐसा कोई अटेम्प्ट नहीं है कि अगर मॉस्क्यू है ये तो इसको टेम्पल के रूप में हम कन्वर्ट करने की बातें बोल रहे हैं। ये कौन बोला? यहाँ पे जुडिशरी बात बोल दी। तो place of worship special provision act कब आता है? 1991 में। Law that froze the status of peace of worship as they stood on August 1547 के आसपास ये जो लॉ भी बनाई गई थी और ये सारी लॉ को फॉलो करते हुए यहाँ पे इस निर्णय को जुडिशरी पहुंची है। कोर्ट यहाँ पे सिंपली रिजेक्ट करता है ऑब्जेक्शंस को लेके किसके, कि कमेटी ऑफ मैनेजमेंट अंजुमान इंतजामी यहाँ पे मस्जिद है जो वाराणसी में, उस वो जो फाइल करता है उसको उसके फाइल को यहाँ पे उसके सूट को रिजेक्ट करता हुआ नज़र आ रहा है, जो कि 1991 के लॉ को तोड़ता हुआ नज़र आ रहा था। यानी 1991 के लॉज के अनुसार ही जुडिशरी यहाँ पे अपना जजमेंट सुनाती है, ऐसा कुछ नहीं है जुडिशरी के द्वारा ऐसा कुछ भी नहीं बोला जा रहा है जो लॉ के अनुसार नहीं हो, यहाँ पे ऐसी बातें बोली जा रही हैं। दूसरी जो बातें बोली जा रही हैं, उत्तर प्रदेश वक्फ बोर्ड उन्नीस सौ पंचानवे को भी लिया गया और उत्तर प्रदेश श्री काशी विश्वनाथ टेम्पल 1983 का जो एक्ट है इसको भी लिया गया और समझा गया। उसके बाद जो यहाँ पे ऑर्डर निकल के आया कि सेवरल प्लेसेस ऑफ वर्शिप जो है भा, भारत में और उत्तर प्रदेश में कई जगह मुस्लिमों ने अपने चीज़ों को यहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया है और किसके ऋण पे, तो हिंदू टेम्पल का जो बचा कुचा चीज़ थी उसको गिरा के ध्वस्त करके अपनी चीज़ों को यहाँ पे तैयार किया गया है। तो जो कि मैटर ऑफ कंसर्न है, जुडिशरी इस पे ध्यान दे रही है। ये सारी बातें यहाँ पे बोली जा रही हैं। आप देख सकते हैं ये आपका ज्ञानवापी मस्जिद है, तो ज्ञानवापी मॉस्क्यू ये रहा, लेकिन ठीक इसकी पिलर्स को आप देख सकते हैं ध्यान से, ये कोई मॉस्क्यू की पिलर नहीं है, ये आपके इंडिजिनसली डिजाइंड और कंस्ट्रक्टेड पिलर हैं। यानी ये प्रूफ है आर्कियोलॉजिकल कहीं ना कहीं कि ये पहले टेम्पल हुआ करता था। तो ये चीज़ें हैं, यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट निकल के आ रही हैं एक तरफ हिंदू हैं, दूसरी तरफ मुस्लिम हैं, इनमें कोऑर्डिनेशंस भी बनाने की ज़रूरत है, पीस प्रोसेस को भी देखने की ज़रूरत है। ऐसा नहीं कोई जजमेंट अगर आ जाए तो उससे वहाँ का माहौल और ख़राब हो जाए। Court is right in noting that while deciding motions to reject a civil suit at the threshold. तो ये चीज़ें कोर्ट यहाँ पे जो डिसाइड किया है और रिजेक्ट किया है सिविल सूट को, यहाँ पे वो निकल के आ रहा है। Hindu deities were being worship, बात करी जाए अगर हिंदू डिटीज़ की जो भी देवी देवताएं हैं भारतीय कल्चर के अनुसार, तो वहाँ पे वर्शिप किए जाते हैं उस मॉस्क्यू में बहुत लंबे समय से, और 15 अगस्त 1947 से पहले से ही वो चीज़ें चली आ रही हैं। ज्ञानवापी 1990 में अगर हम बात करें तो यहाँ पे जब सस्पेंड कर दिया गया था ये मूवमेंट बाबरी मस्जिद के बाद, तो ये चीज़ें जब सस्पेंड किया गया था तो यहाँ पे सिंगल डे एक साल में खुलता था और इस पे भी हिंदू अपना आ, एक्सप्रेस करते थे, भगवान के प्रति जो भी श्रद्धा है मंदिर में जाके करते थे, यानी ज्ञानवापी मस्जिद में जाके करते थे। कोर्ट यहाँ पे रिजेक्ट किया है ऑब्जेक्शंस को और सूट इंस्टेंस आप एक बड़ी ही चालाकी तरीके से यहाँ पे ड्राफ्ट किया गया है और इसको कवरअप करने की बातें बोली जा रही हैं। ये किसके व्यूज़ हैं? एडिटर के व्यूज़ हैं जो कि आपको सुनने को मिल रहा है। तो यहाँ पे वक्फ बोर्ड, यहाँ पे उनकी प्रॉपर्टी, ये सारी चीज़ें देखी जा रही हैं और इस पे जो जजमेंट है ट्रूली वो बहुत ही ट्रूली अनफॉर्चुनेट बोली जा रही हैं। Customary right of worship is allowed to lead to incremental और क्रीपिंग चेंज। तो ये धीरे धीरे कहीं ना कहीं अगर आप किसी को राइट दे दिए हैं एक मॉस्क्यू के अंदर की जाइए, आप टेम्पल है आपका, आप वर्शिप करिए, तो ये कहीं ना कहीं धीरे धीरे किस चीज़ को बदल करेगी, ये एक creeping change in the system की वहाँ पे लोग बहुत लंबे समय से पूजा अर्चना करते हैं, हिंदू की वो डिटीज हैं और हिंदू के लिए ही वो टेम्पल बनेगा। तो ये चीज़ें निकल के आ रही हैं, एक स्लो चेंज सिस्टम में दिखाया जा रहा है। आशा करते हैं ये चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होंगी। ज्ञानवापी से रिलेटेड कहाँ पे है तो आपके उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर में स्थित है। ठीक आपके काशी विश्वनाथ मंदिर टेम्पल जो है, जो ज्योतिर्लिंग है, ठीक उसके सटे ही ये टेम्पल है। तो ये इसकी लोकेशंस को आपको बता दिया। अब आगे बढ़ते हैं नए न्यूज़ की तरफ। तो ये वोट फॉर चेंज एक नया एडिटोरियल है, इसको हम समझेंगे। सबसे पहले आपको बता दूं ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन भारत के सटे बॉर्डर जो कि एक कंट्री है म्यांमार, उसको लेके यहाँ पे न्यूज़ में है। तो 14 मई को पार्लियामेंट्री इलेक्शंस ऑफर होता है और यहाँ पे रॉयलिस्ट और मिलिट्री बैक्ड गवर्नमेंट और प्रो डेमोक्रेटिक इनमें रिफॉर्मिस्ट होती है पोजीशंस को लेके ये चीज़ें आती हैं। तो जो इलेक्शंस होता है उसका रिजल्ट कुछ अलग ही निकल के आता है। पार्लियामेंट्री रिजल्ट जब अनाउंस हो, होने को है यहाँ पे, तो प्रोग्रेसिव मूव फॉरवर्ड पार्टी यहाँ पे इमर्ज होती है, सिंगल लार्जेस्ट पार्टी। तो ये चीज़ें प्रोग्रेसिव Move forward party single largest party बनती है एक सौ बावन सीट के साथ। यहाँ पे Pheu Thai party another pro democratic outlet led by Paetongtarn Shinawatra, यहाँ पे चीज़ें जो कि डॉटर हैं किसकी, प्राइम मिनिस्टर थाकसिन सिंतवांत्रा की, ये 141 सीटें लेके आती हैं, तो एक सौ बयालीस ये मेजोरिटी में आ जाती हैं। पी एम एफ सी, ये चीज़ें याद रखिएगा, पी एम एफ सी ये पार्टी न्यूज़ में है, क्वेश्चंस पार्टी से भी बन सकते हैं, तो इसलिए बेसिक चीज़ें आपको मालूम होना चाहिए। Progressive move forward party majority में चल रही है और दूसरी पार्टी कौन सी है, फाई थाई पार्टी जो कि न्यूज़ में है। तो यहाँ पे मूव है, इसी को किस प्रकार से ये यहाँ पे जो मिलिट्री रूल है वो किस प्रकार से अपने पावर को ट्रांसफ़र करेंगे, वो जो कि इजी नहीं होगा। यहाँ पे वही बातें बोली हैं कि फॉरवर्ड कैसे करेंगे पावर को, ये भी देखने योग्य बातें होंगी। इस स्टॉक को अगर बात करी जाए तो किस प्रकार से गवर्नमेंट डील करेगी, किस प्रकार से मिलिट्री डील करेगी, जो दोनों में जो टसल्स है अपनी अपनी आइडियाज़ को लेके, अपने अपने नीड को लेके, वो यहाँ पे बात बोली जा रही है। तो पार्टी के मैनिफेस्टो में स्टॉप करने की बातें बोली जा रही हैं, किसकी, मिलिट्री जो रूल है उसको हटाने की बातें बोली जा रही हैं, साइकिल ऑफ कॉप्स को हटाने की बात बोली जा रही थी। तो इसको टैकल करेंगे कैसे, जबकि पहले ही अपने मैनिफेस्टो में बोल दिए हैं और यहाँ पे मिलिट्री रूल है, किस प्रकार से गवर्नमेंट यहाँ पे चलेगी और किस प्रकार से मिलिट्री अपनी पावर यहाँ पे डिस्पोज करेगी, ट्रांसफ़र करेगी। तो ये देखने योग्य बातें हैं, आपके सटे बगल में ये चीज़ें चल रही हैं म्यांमार में। दूसरी जो बातें बोली जा रही हैं यहाँ पे कि पार्टी जो है इंक्रीजिंगली एंगर्ड है किस प्राइम मिनिस्टर से, तो प्रायुत चांग चौ अथॉरिटेरियन जो हैं उनसे यहाँ पे बहुत ही लोग नाराज़ हैं और economic अपॉर्चुनिटीज़ को कहीं ना कहीं भी ये सुखाते हुए नज़र आ रहे हैं, कहीं ना कहीं दिक्कत में करते हुए नज़र आ रहे हैं म्यांमार की economic प्रॉस्पेरिटी को भी। ये चीज़ें यहाँ पे निकल के आ रही हैं। दूसरी जो है ये एक ईजी नहीं हुआ कि यहाँ पे गवर्नमेंट कैसे फॉर्म करें, लेकिन इलेक्टोरल विक्ट्री के बाद यहाँ पे चीज़ें बहुत हौच-पौच हो गई हैं। अपोजिशन कोलिशंस की बात करते हैं अगर तो 309 सीटें मेजॉरिटी में लेके आती हैं 500 में से, लेकिन वहीं पे थाईलैंड की बात करें तो 750 मेंबर यहाँ पे होते हैं जो कि बाई कैमरल पार्लियामेंट है और 250 मेंबर सीनेट को यहाँ पे दी जाती है मिलिट्री के द्वारा। तो यहाँ पे मिलिट्री अपॉइंट करता है 250 मेंबर को, जो कि यहाँ पे देखिए मिलिट्री की और डेमोक्रेटिक सिस्टम से इलेक्टेड की दोनों में भिड़ंत होनी ही है, क्योंकि मिलिट्री का भी यहाँ पे रोल है। तो 250 सीटें तो भैया मिलिट्री ही चली जा रही हैं, तो उसका भी कहीं ना कहीं औहदा बहुत स्ट्रांग है इस कंट्री में, ये चीज़ें याद रखिएगा। तो यहाँ पे किस प्रकार से चाहिए, 376 सीटों की ज़रूरत पड़ेगी और गवर्नमेंट कैसे फॉर्म होगा, तो कहीं ना कहीं कोलिशंस की गवर्नमेंट यहाँ पे आएगी तब जाकर चीज़ें होंगी। जुलाई 13 की बात करें तो यहाँ पे इलेक्शन कमीशन अपनी चीज़ों को बताने वाला है और 2019 की इलेक्शंस की बात करें तो फ्यूचर फॉरवर्ड पार्टी जो थी, जो पहले पार्टी थी, ये इमर्ज होके आई और तीसरा लार्जेस्ट पार्टी के रूप में यहाँ पे आई है। इसके बाद आगे जो बढ़ते हैं वो लीडर्स जो हैं बैन किए गए हैं फ्रॉम पॉलिटिक्स, और पीता इज ऑलरेडी, यहाँ पे मिस्टर पीता एक हैं, already facing cases for allegedly violating electoral law. तो यहाँ पे अभी इलेक्शंस की सही प्रकार से रिजल्ट भी नहीं आई है, कौन कोलिशन गवर्नमेंट फॉर्म करेगा ये भी चीज़ें नहीं आई हैं। यहाँ पे एलिगेशंस चलना शुरू हो गया है। तो आप समझ सकते हैं किस प्रकार से ये चीज़ें चलेंगी, उसको देखने योग्य बातें रहेंगी। तो 2020 से ही प्रोटेस्ट चल रहा है कि डेमोक्रेटिक सिस्टम लाया जाए, लेकिन मिलिट्री जो है यहाँ पे डिफाई करती हुई नज़र आ रही है। आगे देखेंगे किस प्रकार से ये गवर्नमेंट फॉर्म होती है। तो कहाँ पे है सारी डिटेलिंग आपको चीज़ें बता दिया, और ये जो वहाँ की जनता है चेंज चाहती है, इसलिए ये सारी चीज़ें आपको मैं सारी डिटेलिंग यहाँ पे दिया। आगे बढ़ते हैं दिल्ली ऑर्डिनेंस की तरफ। तो दिल्ली में भी एक टसल चल रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा, सॉरी यूनियन गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा दिल्ली गवर्नमेंट के अंतर्गत ये चीज़ें चल रही हैं। तो अब आपको बता दें मई 19 को ये जो चीज़ें हैं यूनियन गवर्नमेंट यहाँ पे प्रमुलगेट किया है, ऑर्डिनेंस लेके आया है मतलब, और यहाँ पे अमेंड करने के लिए कि government of national capital territory of Delhi act 1991 को ही बदलने की बात कर डाली। किसने? यूनियन ने। तो एक ऑर्डिनेंस, ऑर्डिनेंस कौन पास करता है यहाँ पे? आपके प्रेसिडेंट यहाँ पे ऑर्डिनेंस पास करते हैं। तो आपको बता दें सुप्रीम कोर्ट रिसेंटली जजमेंट में 11 मई को ये बताया है कि जो भी ब्यूरोक्रेट के पावर हैं आपके दिल्ली गवर्नमेंट के अंदर है, उनकी transferring power, appointment power bureaucrat की दिल्ली गवर्नमेंट के पास है। आपको बता दें यूनियन टेरिटरी होने की वजह से इसका पुलिस और लैंड और ऑर्डर ये जो चीज़ें हैं ये यूनियन गवर्नमेंट के अंदर में आता है, जो कि डायरेक्टली होम मिनिस्ट्री के अंदर में आ जाता है। लेकिन यहाँ पे जो जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को ही यहाँ पे आ, हटाते हुए नज़र आया, सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के अगेंस्ट में ही जाता हुआ नज़र आया। तो यहाँ पे जो ऑर्डिनेंस लाया गया है वो एंट्री 41 को हटाएगा और लिस्ट से हटाएगा। Delhi government control and create national capital service authority, ये चीज़ों को हटाते हुए नजर आ रहा है। यहाँ पे ये भी बातें बोली जा रही हैं, चीफ मिनिस्टर, चीफ सेक्रेटरी या प्रिंसिपल सेक्रेटरी होम यहाँ पे डिसाइड करेगा, इन मैटर को मिलके यहाँ पे चीज़ों को डिसाइड करेगा। Discussion of the authority will be made through majority. तो जो भी डिस्कशंस होगी वोटिंग के तहत होगी, और यहाँ पे कौन कौन वोट करेगा ये भी देखने योग्य बातें हैं। Two union appointed bureaucrat could overrule the chief minister. तो यहाँ पे दो यूनियन अपॉइंटेड ब्यूरोक्रेट क्या करेंगे, चीफ मिनिस्टर को कहीं ना कहीं ओवर रूल करते हुए उनकी बातों को हटाते हुए नज़र आ सकते हैं। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन उठ के आ रहा है कि दिल्ली गवर्नमेंट इलेक्ट होके आई है, इसकी पावर ब्यूरोक्रेसी के प्रति बिल्कुल भी नहीं है क्या? तो इसी सब चीज़ के लिए जजमेंट यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने अपना दिया था। तो यहाँ पे एलजी और एलजी की बातें लास्ट में अगर कोई इशू निकल के आती हैं तो लास्ट की बातें एलजी की मानी जाएंगी, लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ दिल्ली की बातें मानी जाएंगी। ये जो ऑर्डिनेंस है मल्टीपल लीगल क्वेश्चंस यहाँ पे रेज कर दिया है, पॉलिटिकल क्वेश्चंस रेज कर दिया है। किस चीज़ को लेके कि जो संघवाद का ढांचा है, फेडरल कैरेक्टर, डेमोक्रेसी, प्रजातंत्र की ब्यूरोक्रेटिक को लेके, जिम्मेदारियों को लेके, अकाउंटेबिलिटी को लेके, एग्जीक्यूटिव जो लॉ बनाते हैं, जुडिशरी की रिव्यू पावर को लेके यहाँ पे क्वेश्चंस उठाती हुई नज़र आ रही है। तो आम आदमी पार्टी यहाँ पे क्या कर रही है, सारे अपोजिशन से सपोर्ट मांग रही है कि आप सपोर्ट करें, ये तो चीज़ें सरासर गलत हैं, हम इलेक्ट करके आए हैं, हमारी जो डेमोक्रेटिक राइट्स है, पॉलिटिकल पावर है जो, वो सब भी सारी हटा दी जा रही है जीतने के बाद भी। तो ये चीज़ें निकल के आ रही हैं, देखते हैं कि इस हद तक ये चीज़ें सही चलती हैं। प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस एक प्रॉब्लमेटिक कंडीशंस क्रिएट करता हुआ नजर आ रहा है। पहला बात बोली जाए कि गवर्नमेंट शिफ्ट कर रही है अपने इस ब्रेजन एक्ट को under undoing the constitutional bench judgment, जो कॉन्स्टिट्यूशनल जजमेंट दिया गया है उसके विरुद्ध भी ये चीज़ें जाके चीज़ों को ओवर रूल करती हुई नज़र आ रही हैं। दिल्ली की लेजिस्लेटिव पावर की बात करी जाए तो आर्टिकल 239 ए ए में आता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस यहाँ से बनते रहते हैं और ये without amending of the constitutions ये चीज़ें चल नहीं सकती, इसलिए ऐसी बातें यहाँ पे बोली जा रही हैं कि कैसे ये ऑर्डिनेंस ले लेके आ जा रहे हैं। ये सारी चीज़ों को अगर हम देखते हैं तो ऑर्डिनेंस की बात करी जाए तो डायरेक्ट एक हमला है किसके ऊपर, फेडरलिज्म पे, डेमोक्रेसी पे ये डायरेक्ट हमला बताए हैं। तो ये इस पावर को ग्रैब करने के लिए यहाँ पे चीज़ें चल रही हैं और इंडिया एक फेडरल डेमोक्रेसी है, इसको सही प्रकार से रन करने की, मेंटेन करने की, चलाने की आवश्यकता है, न कि इस प्रकार से तोड़फोड़ मचाने की लॉज में आवश्यकता है। अभी रिसेंटली जो एक्सीडेंट हुआ, देश के लोगों की जो क्षति हुई और आ दो ट्रैक पे ट्रेनें थीं, तीसरी ट्रेनें आके भिड़ंत होती है कोरोमंडल सुपरफास्ट एक्सप्रेस, और यहाँ पे लगभग 277 के आसपास लोगों की मृत्यु हो जाती है। आपको बता दें 288 आंकड़ा डेथ का दिया गया था, लेकिन सरकार की तरफ से ये बोला गया कि जो डेड बॉडी थी उसको रिपीटेडली कई बॉडीज़ को काउंट कर दी गई थी। तो यहाँ पे 277 के आसपास आंकड़े रखे गए हैं। देख सकते हैं यहाँ पे रेड स्टेन्स लग रहे हैं, ये लाल कलर कुछ कलर नहीं है, ये आपके ब्लड ही है। तो ये इतने जोन में जो टक्कर हुई है वो केवल और केवल ब्लड यहाँ पे दिख रहे हैं। तो यहाँ पे जो डिब्बे हैं खिलौने की तरह उछल के चले गए हैं, आप देख सकते हैं। एक भीषण मात्रा में ट्रैक को रिपेयर किया जा रहा है, जो भी वर्कर्स हैं लगे हैं। और यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट इशू निकल के आ रही है कि कवच सिस्टम कहाँ पर था। ये कवच सिस्टम क्या है, इसकी डिटेलिंग को देखेंगे, क्या ये होता तो लड़ता नहीं ट्रेन, उसको भी देखेंगे, कैसे ये कवच सिस्टम काम करता है उसको भी हम देखेंगे। तो वर्किंग सिस्टम आप कवच को भी हम देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं कवच की डिटेलिंग को, क्योंकि ये हाईलाइटेड न्यूज़ में है और यहाँ से क्वेश्चंस कई बार पूछे भी गए हैं। तो हम कवच को देखेंगे कि ये कवच है क्या। ये एक इंडिजिनसली डेवलप किया गया है एटीपी। तो एटीपी क्या है? ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन, यानी स्वयं ट्रेन को प्रोटेक्ट करने की यह एक ऐसी डिवाइस है जो ट्रेन को लड़ने से स्वयं बचा देगी। तो ये बहुत ही अच्छी बात है, अगर ऐसा करता है और इसकी इफिशियंसी अच्छी है तो ये well and good, fair enough, बहुत अच्छी बातें हैं। System by the research design and standard organisation R D S O ने इसको डिज़ाइन किया है, इस सिस्टम को, एटीपी सिस्टम को, ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन, जिसको कवच नाम दिया गया है। तो एक ऐसा कवच शील्ड के रूप में कार्य करेगा और ट्रेन को भिड़ंत होने से रोकेगा। ये ट्रायल करी गई थी साउथ सेंट्रल रेलवे में कि इसकी सेफ्टी ट्रेन की है कि नहीं, ऑपरेशन अक्रॉस इंडियन रेलवे। और ये state of the art electronic system with safety integrity level four, तो एस आई एल फोर के स्टैंडर्ड लेवल पे इसको बताई गई थी, जो कि एक स्ट्रॉन्ग, सबसे स्ट्रॉन्ग बातें बोली जा रही हैं कि ये आ, सेफ्टी को कंसर्न में रखे बड़ी अच्छी चीज़ें हैं और ये स्ट्रांगली सेफ्टी के लिए जानी जाती हैं। और ये अगर चीज़ें लग गई तो ये प्रोटेक्ट और प्रिवेंट किसको करेगा, जो भी रेड सिग्नल को जंप करके आगे बढ़ता हुआ नजर आएगा तो कहीं ना कहीं कोलिजन ना हो उसको रोकता हुआ नज़र आएगा। कैसे? ये स्वयं एक्टिवेट कर देता है ब्रेकिंग सिस्टम, अगर ड्राइवर वहाँ पे कहीं ना कहीं, अ, इस सब चीज़ को करने में फेल हो जाता है तो इसको मालूम चल जाएगा। और स्पीड के भी रिस्ट्रिक्शंस पे भी ये कार्य करता है, यानी स्पीड को घटा देगा, डायरेक्ट ब्रेक लगा सकता है, इमरजेंसी ब्रेक लगाने की बातें हो जाएँ, और हूटर भी बजा सकता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, इसमें कैपेसिटी है। ये एक ऐसी चीज़ें हैं जो कि कहीं ना कहीं अगर इन ट्रेनों में ये चीज़ें होती तो क्या ये ट्रेनें भिड़ती? बिल्कुल भी ये ट्रेनें नहीं लड़ती। और लोगों की दो सौ अट्ठासी जो आंकड़ा बोला गया था, इन लोगों की डेथ होने से बच जाती। एसओएस मैसेज भी इमरजेंसी सिस्टम पे ये भेजने की बातें करता है। कवच जो है एक चीपेस्ट है, बहुत सस्ते दाम में इसको बात बोली जा रही है कि इसको लगाया जा सकता है। S I L four certified technology है जो कि प्रोबेबिलिटी एरर करता है, एक एरर करेगा आपका दस हज़ार सालों में। तो ये एरर कहाँ तक मायने रखती है, दस हज़ार साल में कौन जीता है, तो एक एरर इसकी इतनी स्ट्रॉन्ग सिस्टम लेके आती है। तो इसको हमको देखना चाहिए और इस पे कार्य करना चाहिए। टी सी ए एस क्या होता है, ट्रैफिक कोलिजन एवॉइडेंस सिस्टम। ये चीज़ें जो कि अवॉइड करेगा ट्रैफिक में अगर कोई भी कोलिजन होती है तो इसको अवॉइड करने की क्षमता है। हेल्प ऑफ Equipment on board locomotive transmission tower stations connected with the radio frequency R F I I D के टेक्नोलॉजी पे कार्य करता है। टैग्स लगा रहेगा जिससे आपको रेडियो सिग्नल से अगले ट्रेन के कोचेज में और इस ट्रेन के कोचेज में जो भी वहाँ पे ऑपरेटर होंगे, जैसे ट्रेन ड्राइवर, उनको सिग्नल पहुँच जाएगा। इस वाले ट्रेन ड्राइवर को भी सिग्नल पहुँच जाएगा। किसके टेक्नोलॉजी से? यहाँ पे रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टैग। तो इस माध्यम से कहीं ना कहीं ये चीज़ें चली जाएंगी। तो टू वे कम्युनिकेशंस होगा स्टेशन लोको पायलट के माध्यम से इमरजेंसी मैसेज के रूप में, वहाँ पे भी ट्रेन रुक जाएगी। ये चीज़ें यहाँ पे बोली जा रही हैं। तो जो भी रेड सिग्नल होगा जंप करते हुए नजर आएगा, फेस टू फेस चीज़ें होंगी तो सडन ब्रेक भी लग जाएगा और हूटर एक्टिवेट कर दिया जाएगा। इस कंडीशंस को कहीं ना कहीं जो लो विजुअल होती है फॉग कंडीशंस में, उसमें भी ये कार्य करता हुआ नजर आएगा। याद रहे जब भारत में ठंडी की सीजन आ जाती है तो आपको दो मीटर भी विजिबिलिटी नहीं होती है। तो दो पीक सीजन में जो होता है दो मीटर तीन मीटर भी विजिबल नहीं होता है, उसमें भी ट्रेन चलाना पड़ता है, वहाँ पे भी ये कार्य करता हुआ नजर आएगा। तो अच्छी चीज़ें हैं, इसको समझने की ज़रूरत है। कवच जो टैक्स बोला गया है यहाँ पे अपने आप ब्रेकिंग सिस्टम लेके आएगा और ये सब चीज़ों को रोक सकता है। और इसको अगर सही प्रकार से लगाया गया होता किस में, शालीमार चेन्नई कोरोमंडल एक्सप्रेस में, यशवंतपुर हावड़ा एक्सप्रेस में, जो कि लगा ही नहीं था उसमें, तो ये कहीं ना कहीं डेथ रुक जाती, इंसिडेंट एक्सीडेंट ये रुक जाती। साउदर्न सेंट्रल रेलवे जोन एक पॉइनियर है और कवच इसको लेके आगे चढ़ने की बात बोली जा रही है। चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर तक इन जोनों में लगाए जा चुके हैं, लेकिन इसको सही प्रकार से नेशन वाइड लगाने की आवश्यकता है। कवच को इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत है। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे बोर्ड ने यहाँ पे बार बार ऐसी चीज़ें बोली हैं। पहली प्रायोरिटी की बात बोली जा रही है कि जो हाई डेंसली पॉपुलेटेड रूट है वहाँ पे लगाई जाएंगी, न्यू दिल्ली मुंबई इन रूटों पे लगाई जाएंगी, न्यू दिल्ली हावड़ा सेक्शंस पे लगाई जाएंगी। दूसरी प्रायोरिटी जो बोली जा रही है हाईली यूज्ड नेटवर्क पर यहाँ पे चीज़ें लगाई जाएंगी। तीसरी जो बातें बोली जा रही हैं पैसेंजर हाई डेंसिटी रूट और फाइनल प्रायोरिटी इसकी क्या होगी, ये कि पूरे रूट को ये कवर करे, तब जाकर कहीं ना कहीं सेफ्टी सिक्योरिटी लोगों की आ पाएगी। आरडीएसओ जो डेवलप किया गया है यहाँ पे आ, मेधा सर्व ड्राइवर और एच बी एल कर्नेक्स ये लोग प्रोवाइड कर रहे हैं क्या कवच इक्विपमेंट यहाँ पे two more being in pipeline. तो और भी इसमें आ रहे हैं जो इसको बनाने की बातें बोल रहे हैं, प्रोवाइड करने की बातें बोल रहे हैं। ग्लिचेज की बात करें तो बहुत ही ज़्यादा इसको टैकल कर लिया गया है, इसमें इशू लगभग निकल के नहीं आ रहा है। तो ये भी जो भी खराबी है इसमें वो ग्लिचेज नहीं आ रहे हैं, इसको सारी चीज़ों को टैग कर दिया जाएगा। जैसे ट्रैक पे रेडियो कम्युनिकेशंस, टनल के अंदर घाट सेक्शंस, यहाँ पे सारी चीज़ों को कैटल में फंस जाए तो हर चीज़ों को ये डील करता हुआ नज़र आ रहा है, जो कि इंपॉर्टेंट है। अगर बात करें इसकी डिटेलिंग की तो आपको यहाँ पे सारी चीज़ें मैं डिटेल दे दिया। आशा करते हैं कवच के बारे में आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी।
आगे बढ़ते हैं, रेलवे बोर्ड जो यहाँ पे एलिक किया है कि सिग्नली इंटरफेरेंस की वजह से यहाँ पे चीज़ें हुई जिसकी सीबीआई डिमांड यहाँ पे करी गई। तो जो रेल एक्सीडेंट था वो 275 के आसपास यहाँ पे आ गया है, जो कि मैं आपको पहले बताया 1000 प्लस यहाँ पे इंजर्ड हैं। रिसेंटली आपके बिहार के गंगा में एक ब्रिज थी जो कि कोलैप्स हो गई, अभी कंस्ट्रक्शन मोड में थी 1716 करोड़ के आसपास। तो कहाँ पे हुआ है? भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में ये हुआ है। न्यूज़ में जो भी bpsc की तैयारी करते हैं इस नदी को बिल्कुल भी जाके पढ़ें, गंगा रिवर को और भागलपुर के लोकेशंस को जरूर जाएं, क्योंकि क्वेश्चंस यहाँ से बनाए जा सकते हैं। तो अंगुनी सुल्तानगंज गंगा ब्रिज यहाँ पे कोलैप्स हुआ है, इसको भी ध्यान में रखना है। तो ये कंगनी अगुवानी सुल्तानगंज गंगा ब्रिज यहाँ पे कोलैप्स हुआ है भागलपुर के आसपास। हिमाचल और पंजाब में यहाँ पे टसल शुरू हो गया किस प्रोजेक्ट के लोग के? सनम पावर प्रोजेक्ट के। यहाँ पे निन्यानवे साल का ये ब्रिटिश एरा का 110 मेगावाट का सनम पावर प्रोजेक्ट जो कि हिमाचल प्रदेश में आता है, इनके इनके बीच में इशू क्रिएट हो गया है। तो सनम हाइड्रो प्रोजेक्ट अगर न्यूज़ में आए तो आपको मालूम होना चाहिए हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में यहाँ पे पड़ता है। 18% ऑफ 4000 पुलिस आर्म्स यहाँ पे मणिपुर में लूटे गए। आपको बता दें रिसेंटली ये न्यूज़ में था। तो एक मितई ट्राइब है, एक कुकी ट्राइब है, ये दोनों ट्राइब इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ में है, इसलिए इन ट्राइब के बीच में टसल शुरू हो गई। रिसेंटली अभी कुकी गवर्नमेंट को शेड्यूल्ड ट्राइब में यहाँ पे ऐड कर लिया गया, जिसके कारण इनको हर प्रकार की राइट्स, हर प्रकार की लैंग्वेज को प्रिजर्व कंजर्व करने की, जॉब के अंदर रिजर्वेशंस, हर प्रकार का economic बेनिफिट ये ले सकते हैं। लेकिन यही मितई 12 साल 15 साल से ही डिमांड कर रही है, इसको सिक्स शेड्यूल में नहीं रखा जा रहा है, जिसके कारण ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं और दोनों एथनिक ग्रुप के बीच में कॉन्फ्लिक्ट निकल के आ गई। तो यहाँ पे कुकी ट्राइब बहुत वायलेंट ट्राइब हो गई है, ये अपनी अलग मिलिटेंट ग्रुप पहले लगाती थी, लेकिन एसओपी एक साइन हुई थी यूनियन गवर्नमेंट के अंतर्गत कि इसको हम लोग रोक के रखेंगे, ये मिलिटेंसी ग्रुप को रोक के रखेंगे, लेकिन यहाँ पे देखिए पुनः ये चीज़ें उभर के आई हैं। तो 4000 पुलिस आर्म्स का 18% यहाँ पे उन लोगों के द्वारा लूट गया, लूट लिया गया है। अब देखते हैं किस प्रकार से यूनियन यहाँ पे डील करती है। Injured loco pilot battle pain and false narrative. तो यहाँ पे जो लोको पायलट है यहाँ पे उसका जो बातें बोली जा रही हैं वो हम देखेंगे। तो हजारी बहेरा 36 साल की उम्र वाले, इनके शरीर पे 1000 प्लस यहाँ पे चोटें हैं, किसी तरीके से ये उस ट्रेन में बच गए। तो उस उस ट्रेन से वो किसी तरीके से कोलाइड में बच गए, लेकिन अभी भी इतने पेन से वो गुजर रहे हैं, शायद ही वो बच सकें। तो उनकी क्रिटिकल कंडीशंस है, वो प्राइवेट हॉस्पिटल में भुवनेश्वर में भर्ती हैं। आशा करते हैं भगवान उनको स्वास्थ्य जल्दी प्रदान करेगा, उनका स्वास्थ्य जल्दी ठीक हो।
क्योंकि बहुत ही भयंकर ये एक्सीडेंट हुआ है फ्रेंड्स। ये भारत के इतिहास में one of the major accident के रूप में कंसीडर किया जा रहा है। एक वेटरन है सुलोचना जो कि चौरानवे साल की उम्र में डाइड हो गई। ये हिंदी और मराठी फिल्म की एक्टर थी। तो सुलोचना जी को देख सकते हैं, चौरानवे साल की उम्र में इनकी डेथ हो गई। अगर पूछ ले किस फील्ड से हैं तो इस क्वेश्चन से ऐसा बने तो इनको बताना है एक्टिंग के फील्ड से हैं। चाइना जो है जान ही रहे हैं किस प्रकार से अपने स्पेस फील्ड को आगे बढ़ाते हुए नज़र आ रहा है, जो कि स्पेस स्टेशन से इसके एस्ट्रोनॉट सेफली पृथ्वी पे लैंड कर चुके हैं। तो न्यूज़ में है इसका स्पे, स्पेस स्टेशन का क्या नाम है आप ज़रूर बताएँ यहाँ पे। स्वेज कैनाल यहाँ पे जो है इसकी ट्रैफिक रिज्यूम हो गई थी आफ्टर स्ट्रैंडेड टैंकर। तो जो टैंकर से फंस गई थी अब पुनः इसकी ट्रैफिक स्टार्ट कर दी गई है। ये हमेशा न्यूज़ में आती रहती है स्वेज कैनाल। स्वेज कैनाल से UPSC, स्टेट पीसीएस क्वेश्चंस बनाते रहते हैं। इसको हम लोग डिटेलिंग में देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे लोकेशन कहाँ है। देखिए बैकग्राउंड का न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आप बैकग्राउंड में जाके रीडिंग नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं इशू निकल के आ जाएगा और ये चीज़ें आपकी इंफॉर्मेशंस नॉलेज को डिमिनिश करती हुई नजर आएंगी अगर आप बैकग्राउंड में जाके नहीं खंगालेंगे। चलिए देखते हैं यहाँ पे स्वेज कैनाल का लोकेशन कहाँ है। तो आप देख सकते हैं रेड सी है, ये मेडिटेरेनियन सी है, ये आपका एशिया हो गया, ये आपका अफ्रीका कंटिनेंट हो गया। इन दोनों को कनेक्ट करता है आपका रेड सी को और मेडिटेरेनियन को कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे बनाया गया है स्वेज कैनाल। स्वेज कैनाल के डिटेलिंग को भी हम देखेंगे। अभी हम लोग स्वेज कैनाल को देख लिए हैं। तो ये आपका स्वेज कैनाल है। ये स्वेज कैनाल इतना इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी मैरीटाइम ट्रेड के लिए कि इसकी लोकेशंस इतनी प्राइम लोकेशंस है कि अब किस प्रकार से इसकी डिटेलिंग दें। चलिए डिटेलिंग को देखते हैं। यहाँ पे स्वेज कैनाल एक आर्टिफिशियल सी लेवल वाटरवेज है। तो यहाँ पे सी लेवल का मतलब समझिए एक लेवल में है, सी के वाटरवेज है और इजिप्ट में ये चीज़ें हैं। कनेक्ट करता है मेडिटेरियन सी को रेड सी से और इस्थमस ऑफ स्वेज भी इसको बोला जाता है। और डिवाइड करता है क्या, अफ्रीका और एशिया को ये चीज़ें डिवाइड करता है। वही स्वेज है कैनाल जो अफ्रीका और एशिया को डिवाइड कर देता है। एक सौ तिरानवे किलोमीटर की इसकी रेंज है जो कि यूरोप और एशिया के आसपास पॉपुलर ट्रेड कराने में मदद करती है। कंस्ट्रक्शंस की बात करते हैं तो यहाँ पे अठारह सौ उनसठ में चीज़ें स्टार्ट होती हैं, 69 में कंप्लीट होती हैं। यहाँ पे 17 नवंबर 1869 को ऑफिशियली ये चीज़ें ओपन करी गई थी। तो ये भी क्वेश्चन यहाँ से बना है, कब ये कंप्लीशन हुआ, कितने किलोमीटर का है, किस किस कंट्री से होके गुजरता है, ये चीज़ें क्वेश्चंस बने हैं। कई सारे पीसेस में क्वेश्चंस बने हैं, इसलिए इसकी इंपॉर्टेंस हो जाती है और ये न्यूज़ में हर साल कहीं ना कहीं रहता है, इसके इसको देखने की भी ज़रूरत है।
ये ऑफर करता है डायरेक्ट वेजल, डायरेक्ट रूट, जो भी शिप आते हैं उनको डायरेक्ट रूट देता है। North Atlantic, northern Indian Oceans, Mediterranean Sea में सीधे चले जाइए रेड सी से होते हुए, और अवॉइड कर सकते हैं आप साउथ अटलांटिक में जाने से। तो जो भारत है वो ऐसे करके आपका सीधे लंदन में पहुंच, यहाँ जाइए, ऐसा नहीं कि इधर नीचे आइए साउथ अटलांटिक, फिर आपका होते हुए अफ्रीका से नीचे से आप ऊपर जाइए, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे डिस्टेंस टाइम दोनों कम कर देता है। तो ये रिड्यूस करता है जर्नी का डिस्टेंस अरेबियन सी में और लंदन पहुंचने में 89, ऑलमोस्ट 9000 किलोमीटर आप समझ सकते हैं। ये डिस्टेंस करता है, 10 दिन कम कर देता है। तो ये चीज़ें हैं और पोर्ट सैड से शुरू होती है, पोर्ट तौफीक तक ये चीज़ें जाती हैं। तो इसको मैप में हम देखेंगे, ये है आपका मेडिटेरेनियन सी, आप देख सकते हैं यहाँ पे बल्ला बाईपास दिख रहा होगा, ये आपका तस्मान लेक है। तो तस्मान लेक यहाँ पे याद रखिएगा, और ये ग्रेट बीटर लेक है, ये भी क्वेश्चंस यूपी पीसीएस यहाँ से बनाया है। तो great Bitter Lake, little Bitter Lake, ये सब पॉइंट है। तो स्वेज की खाड़ी ये रही, little Bitter Lake, great Bitter Lake और तस्मान लेक यहाँ पे आके मिल जाते हैं। तो ये एंड पॉइंट, ये start point Port Said, end point तक इन पोर्ट तौफीक, ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं। आशा करते हैं स्वेज कैनाल से जो भी क्वेश्चन आएगा वो इसमें मैंने कवर कर दिया है। तो ये थी आज की सारी डिटेलिंग। आशा करते हैं सारी चीज़ें आपको अच्छी लगी होंगी। अगर अच्छी लगी हो, बैकग्राउंड न्यूज़ के साथ जो चीज़ें यहाँ पे बताई जाती हैं, डिटेलिंग से बताई जाती हैं, तो आप हमारे Telegram channel को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपको बता दें ये सारी पीडीएफ आपको Telegram channel पर प्राप्त हो जाती हैं, शाम तक ये चीज़ें वहाँ पे डाल दी जाती हैं। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब और मित्रों के साथ शेयर करना नहीं भूलें, ताकि नॉलेज शेयर करने से ही नॉलेज बढ़ता है। Thank you for watching PURA ACADEMY thehindu editorial analysis.